Hey guys, myself Jitendra Bisen. Welcome to Exam Yug online learning platform. Today's topic mirror reflection. आज के इस टॉपिक में देखेंगे Mirror Reflection. Mirror Reflection से रिलेटेड एग्जाम में किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन क्वेश्चन को शॉर्टली tricks के साथ में कैसे सॉल्व करें। तो Mirror Reflection में सिंपली टू टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फर्स्ट कि एग्जाम में या तो आपको डायग्राम्स मिलेगी या नंबर्स मिलेंगे या अल्फ़ाबेट्स मिलेंगे, उनका Mirror Reflection कैसे होगा वो हमें फाइंड आउट करना होता है। सेकंड कि जो Mirror Reflection क्वेश्चन में दिया होता है उसकी जो रियल इमेज है, जो वास्तविक पिक्चर है, वो कैसे दिखाई देगी वो हमें ऑप्शन से फाइंड आउट करना होता है। तो सिंपली हम लोग समझते हैं कि जो Mirror Reflection के क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। Mirror Reflection पूछा गया हो या रियल इमेज पूछा गया हो, क्वेश्चन सॉल्व करने का जो तरीका होता है दोनों इसमें सेम होता है। Mirror Reflection में जब मिरर किसी डायग्राम्स के पास में हो या नंबर्स के पास में हो या अल्फ़ाबेट्स के पास में हो तो वो किस टाइप से रिफ्लेक्ट होगा। तो जो चीज़ें होती है वो left to right and right to left इस टाइप से वो रिफ्लेक्ट होगी। सिंपली हम लोग कह सकते हैं कि Mirror Reflection में लेफ्ट साइड की चीज़ें राइट साइड में शिफ्ट हो जाती है और राइट साइड की जो चीज़ें हैं वो लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो जाती है। एग्जाम्पल के साथ में और भी अच्छे से समझते हैं कि Mirror Reflection किस टाइप से होता है। ओके, क्वेश्चन नंबर वन में देखते हैं कि यहाँ पे एक डायग्राम दी गई है, उसका Mirror Reflection कैसे होगा। तो सिंपली आपको मैं बता दूं कि जब भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आपको जो डायग्राम दी गई हो या नंबर्स दिए हो या अल्फ़ाबेट्स दिए हो उसको सिंपली आपको वर्टिकली टू पार्ट में डिवाइड कर देना है। ओके, और इसको पार्ट वन और पार्ट टू ऐसे हम लोग नाम दे सकते हैं कि ये फर्स्ट पार्ट है और सेकंड पार्ट है। देन Mirror Reflection में क्या होता है कि लेफ्ट की चीज़ें होती है वो राइट साइड में जाती है और राइट साइड की जो चीज़ें हैं वो लेफ्ट साइड में जाती है। इसमें अपर साइड और डाउन साइड में कोई चेंजेस नहीं आते। जैसे ऊपर वाला जो भाग है ये आपको ये ऊपर में ही दिखाई देगा और ये नीचे वाला जो पार्ट है ये आपको ये नीचे में ही दिखाई देगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं आएगा। ध्यान रखना है आपको कि Mirror Reflection में ऊपर वाला जो भाग है, अपर साइड वाला जो पार्ट है वो अपर साइड में ही रहेगा और जो डाउन साइड में जो पार्ट है वो डाउन साइड में ही रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे सिंपली देख लेते हैं कि ये जो सर्कल है, ये जो सर्कल है ये अपर साइड में ही होना चाहिए। तो फर्स्ट इसमें है, सेकंड इसमें है, थर्ड इसमें नहीं है, तो ये थर्ड वाले ऑप्शन को हम क्या करेंगे, कट कर देंगे। अभी हमारे पास में तीन ऑप्शन बचे हैं, फर्स्ट, सेकंड एंड फोर्थ।
फिर हम लोग क्या चेक करेंगे कि ये जो डायग्राम में यहाँ पे ये वाला जो पार्ट है, इसे हम हाथ कहेंगे कि ये एक हाथ है, इस टाइप से कर्व हुआ है। तो ये जो पार्ट है वाटर रिफ्लेक्शन में हमें इस टाइप से दिखाई देगा। ओके, तो ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है क्या, यहाँ पे कोई कर्व नहीं है, तो ये फर्स्ट ऑप्शन भी कट गया। सेकंड वाले ऑप्शन में देख रहे हो कि देखने पे समझ में आ रहा है कि ये वाला जो पार्ट है यहाँ पे तैयार नहीं हुआ है, इस साइड में ऐसे दिखाई देगा, तो यहाँ पे भी वो तैयार नहीं है, तो ये सेकंड वाला भी ऑप्शन नहीं है। तो अभी तीन ऑप्शन कट जाते हैं, तो हमारा जो राइट वाला ऑप्शन रहेगा वो फोर्थ वाला रहेगा। ओके, बाकी चीज़ें आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। जो भी डायग्राम्स दिए जाएंगे या नंबर्स दिए जाएंगे उन्हें आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है कि उनका Mirror Reflection किस टाइप से होगा। क्वेश्चन नंबर टेन में देखते हैं कि यहाँ पे जो डायग्राम दी गई है इसका Mirror Reflection कैसे होगा। तो सिंपली आपको छोटे-छोटे पार्ट को देख लेना है कि यहाँ पे जो ब्लैक सर्कल है इसका Mirror Reflection जब होगा तो ये क्या होगा, यहाँ पे फर्स्ट में दिखाई दे रहा है तो ये सेकंड में दिखाई देगा। यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे सेकंड में दिखाई दे रहा है, यहाँ पे सेकंड में दिखाई दे रहा है, बट यहाँ पे ये सेकंड में नहीं दिखाई दे रहा है, यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है। ये थर्ड ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन क्या हुआ, कट चुका है। जो ये जो लाइन है ये अभी लेफ्ट साइड में है तो इसका जो रिफ्लेक्शन है वो राइट साइड में आ जाएगा और ये ऊपर साइड में ऐसे दिखाई देगा। पहले वाले ऑप्शन में दिखाई नहीं दे रहा है तो पहला ऑप्शन भी कट चुका है। अभी फर्स्ट ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन ये तीनों ही ऑप्शन रॉन्ग है, तो राइट वाला ऑप्शन क्या रहेगा हमारा, सेकंड वाला रहेगा, तो हम सेकंड वाले ऑप्शन को राइट कर देंगे। सिंपली हम लोग क्या कर रहे हैं, Mirror Reflection के क्वेश्चन को स्टेप बाय स्टेप चेक कर रहे हैं कि ये Mirror Reflection में हमें किस टाइप से दिखाई देने वाला है। नंबर्स हो या डायग्राम्स हो या अल्फ़ाबेट्स हो, हम लोग वन बाय वन चेक कर रहे हैं कि इसका Mirror Reflection कैसे होगा और उसी के आधार पे हम लोग ऑप्शन को कट कर रहे हैं और जो लास्ट में ऑप्शन बच जा रहा है उसे हम क्या कर रहे हैं, राइट कर रहे हैं। इसी टाइप से अगर आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हो तो आप इजीली क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पे आप अपना टाइम सेव कर सकते हो। ओके।